हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम अपने स्पेशल फ्रेंड यानी कि जो हमारा बेस्ट फ्रेंड होता है, हमारे विशेष दोस्त होता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, हम सबको पता है कि हम सबकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं। तो यदि इसका मतलब ये नहीं होता कि हमारे जीवन में प्रॉब्लम है तो हम दूसरों की मदद ना करें। यदि हम किसी बीमार व्यक्ति से मिलते हैं तो हमें उसकी तरफ स्माइल पास करना चाहिए। इससे क्या होगा, उसे अच्छा महसूस होगा और सेम हमें भी अच्छा महसूस होता है कि हमारे जो छोटे-छोटे इस तरह के काम होते हैं वो दूसरों को बेहतर महसूस करवा सकते हैं। इस तरह से हम उनसे, उससे हमें खुशी भी मिलती है और हमें संतोष भी मिलता है कि हमने, हम अपने आप के बारे में फिर अच्छा सोचते हैं कि हम कितने दयालु हैं दूसरों के प्रति और दूसरे भी फिर हमसे उसी तरह से बर्ताव करते हैं। तो इसलिए हमेशा हमें अपने आसपास के लोगों में खुशी फैलाने की कोशिश करनी चाहिए। तो इसी बात को फैलाने के, समझने के लिए हम यहाँ पर एक स्टोरी पढ़ रहे हैं कि लविश जो था एक गरीब बच्चा था और वो अपनी माँ के साथ अब एक झोपड़ी में रहता था जो कि उसके स्कूल के पास था। तो उसकी माँ जो है वो उसी स्कूल में काम करती थी और लविश सुबह को स्कूल में जाता था और शाम को वो अक्सर छोटे-छोटे काम करता था अपनी माँ के साथ पैसा कमाने के लिए। तो एक शाम को वो मैगज़ीन्स यानी कि किताबें बेच रहा था। तो उस दिन उसको ज़्यादा पैसे की ज़रूरत थी और उस, क्योंकि उसे स्कूल फ़ीस भरनी थी। तो उसने कठिन मेहनत करने की कोई निश्चय किया था और उसने सोचा था कि जितनी ज़्यादा से ज़्यादा मैगज़ीन वो बेच पाएगा वो बेचेगा। लेकिन वो जैसे ही दरवाजे दरवाजे पर हर किसी के घर घर पर जाकर वो मैगज़ीन बेचना शुरू कर दिया। तो वो एक बहुत ही पुराने से घर में गया और उसने देखा कि यहाँ पर आ, बहुत ही कम लोग आते हैं। तो उस, उसके उसने वहाँ के मालिक से बाहर आने के लिए बोल, मुश्किल से ही बाहर आते हैं वहाँ पर लोग। तो वह जब वो बाहर आए तो उसने उनको हेलो नहीं कहा और उसने अपने उसके जो पड़ोसी थे या वहाँ से जो गुज़र रहे थे, तो लेकिन वो उस, उसकी तरफ घूर रहे थे। तो लविश ने उस घर पे जाना रुक गया, वो वहाँ पे नहीं गया और उसने फिर एक सेकंड के लिए सोचा और फिर उसने वहाँ का दरवाज़ा खटखटाया और उसने वो जो था बूढ़े आदमी के डर से वो कांपने लगा, उसको पसीना आने लगा कि अब वो आकर उसको डांटेगा। और जैसे ही वो चलने के लिए तैयार हुआ तो दरवाज़ा धीरे से खुला और उसने कहा कि तुम्हें क्या चाहिए। तो बूढ़े आदमी ने पूछा, तो लिटिल बॉय जो था वो छोटा सा लड़का, वो बहुत डर गया। उसने कहा, सर मैं ये मैगज़ीन बेच रहा था और मुझे सरप्राइज़ है, मुझे बहुत खुशी होगी यदि आप इनमें से कुछ खरीदेंगे। तो बूढ़ा आदमी ने लड़के को घूरा और फिर वो जो लड़का था वो आ, अंदर की तरफ देख सकता था, बूढ़े आदमी के घर के अंदर की तरफ, और उसने देखा कि वहाँ पर बहुत सारे सिक्के पड़े हुए हैं मेज पर। तो वो पुराने थे और बहुत ही रेयर थे, मतलब बहुत ही कम देखने को मिलते थे। तो उस छोटे लड़के ने पूछा कि क्या आप सिक्के इकट्ठा करते हैं? तो उसने कहा हाँ, मैं बहुत सारे जो रेयर सिक्के होते हैं जो कहीं नहीं देखने को मिलते हैं, मैं उन्हें इकट्ठा करता हूँ। तो उन्होंने अपने पुराने समय के बारे में उसको बहुत सारी कहानियाँ सुनाई, तो वो सब आ, उसके पास थी। तो वो लड़के ने आ, तब उस आदमी को सॉरी बोला और उसको लगा कि ये बहुत ही अकेला था। तो ठीक है, I do have a magazine here for coin collectors. उसने कहा कि ठीक है, मेरे पास कुछ मैगज़ीन है जो सिक्का इकट्ठे करने के लिए हैं, ये आपके लिए एकदम ठीक रहेंगी। तो उस आदमी, बूढ़े आदमी ने वो अपना दरवाज़ा बिल्कुल बंद ही करने वाला था और उसने लड़के से कहा नहीं, मुझ आई मुझे कोई मैगज़ीन की ज़रूरत नहीं है, गुड बाय। ऐसा कहकर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। अब लविश जो था वो अपने घर वापस आया और वो बहुत दुखी था, बहुत इन दो रीज़न की वजह से। तो वो बहुत ही उदास था अपने आप से कि वो ज़्यादा मैगज़ीन नहीं बेच पाया। वो बहुत दुखी था कि बूढ़े आदमी ने इतना अकेला था इतने बड़े घर में और वो उसका मालिक था। तो बॉय, वो जो लड़का था वो अपने घर चला गया और उसे दिमाग में एक विचार आया। उसने कुछ पुराने सिक्के इकट्ठा किए जो बचे हुए थे उसके पापा के पास, और उसने उस इसका मतलब कोई ज़्यादा सिक्के नहीं थे, लेकिन बॉय ने उस बूढ़े आदमी के घर के पास गया और वो सिक्के अपने साथ लेकर गया। उसने फिर से दरवाज़ा खटखटाया और वो बूढ़ा आदमी फिर से दरवाजे पर आया। लड़के ने कहा कि मैंने तुम्हें, वो लड़के से बोला बूढ़ा आदमी कि मैंने तुम्हें पहले ही मना किया था कि मुझे तुम्हारी मैगज़ीन नहीं चाहिए। फिर तो वो लड़का बोलता है कि नहीं सर, मुझे पता है कि आपको नहीं चाहिए, मैं आपके लिए गिफ्ट लाया हूँ। तो उस लड़के ने वो सिक्के उस बूढ़े आदमी को दे दिए, तो वो बूढ़ा आदमी का फेस एकदम खुशी से चमक गया। तो अब वो लड़के ने बोला कि आपका दिल बहुत बड़ा है, आप इसका आ, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो लड़के ने मुस्कुराकर जवाब दिया और कहा कि because I think it would make you happy, क्योंकि मुझे पता है, मुझे ऐसा लगता है कि इससे आपको और ज़्यादा खुशी मिलेगी। तो वो बूढ़ा व्यक्ति जो था वो एकदम उसके दिल को ये बात छू गई और उसने कहा कि no one had ever given him such a gift, कि किसी ने उसको पूरी लाइफ में कभी इस तरह का गिफ्ट नहीं दिया और उसको उसकी बहुत ज़्यादा जो दयालुता थी, काइंडनेस थी, वो उसको नज़र आई। तो ही उसने उसकी सारी किताबें खरीद ली लड़के से। नो किताबें ही नहीं, उसने वो लड़के का बहुत ज़्यादा अच्छा दोस्त भी बन गया। तो इस तरह से बच्चों, हमें हमेशा खुशियाँ फैलानी चाहिए और जिसको जिस चीज़ की ज़रूरत होती है, अगर हम उसकी किसी तरह से मदद करते हैं तो वो हमारा दोस्त बन जाता है। तो इस तरह हम यहाँ पर किस तरह से अपने दोस्त बना सकते हैं उसके बारे में ये कहानी बताई गई है। तो I hope आपको समझ में आई होगी। Thank you.